इन दिनों छत्तीसगढ़ highcourt के मुख्य न्यायाधीश एक एक करके बहुत से ज़िलों में जा रहे हैं और वहाँ की जेलों का निरीक्षण कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि जेलों की बदहाली, वहाँ भीतर मुजरिमों का जो साम्राज्य चलता है, इसकी खबरें आते रहती है, इसकी चर्चा भी रहती है। लेकिन उसके ऊपर काबू पाना सरकार के बस के बाहर दिखता है। जो ताकतवर मुजरिम रहते हैं, चाहे वो अफसर रहें, चाहे बड़े पैसे वाले रहें, चाहे नेता रहें, जेल के भीतर उनका राज चलता है। और जो दूसरे किस्म के पेशेवर मुजरिम रहते हैं उनका भी राज चलता है। इसलिए अगर highcourt के चीफ जस्टिस जाकर जेलों को देख रहे हैं तो हो सकता है थोड़ा सा सुधार आए, लेकिन हम उनकी इन विज़िट के बारे में कुछ कहना नहीं चाहते। उसकी तस्वीरें आ रही है, अलग-अलग ज़िलों से आ रही है कि चीफ जस्टिस वहाँ भीतर जा रहे हैं, वहाँ से निकल रहे हैं, उनके साथ स्थानीय जज भी रहते होंगे, जिला जज रहते होंगे, दूसरे अफसर रहते होंगे। ऐसे तीन चार पाँच लोग सूट और टाई में दिखते हैं, कोट पहने हैं, टाई लगाए हुए हैं। छत्तीसगढ़ गर्म इलाका है, लेकिन फिर भी एक औपचारिक पोशाक जजों के लिए जो एक फॉर्मल ड्रेस कोड अगर कहीं पे ऐसा लिखा हुआ है तो, या नहीं भी है तो चलन में है, उसमें दिखते हैं वो पूरे वक्त। तो देखकर ये लगता है कि ये अदालत में जब बैठते हैं उस वक्त भी ये कोट पहनकर बैठते हैं, टाई या कोई ऐसा रिबन जैसा लगाकर बैठते हैं। सुप्रीम कोर्ट के बारे में शायद ये है कि वहाँ एक कोई लबादा भी ओढ़कर बैठते हैं जज, या कम से कम वकील ऐसा कोई लबादा भी काले रंग का पहनकर चलते हैं। उसका नाम मुझको अलग से नहीं मालूम है उस लबादे का, लेकिन बचपन से जादूगर मैंड्रेक की जो कॉमिक्स पढ़ी हैं उसमें वो जादूगर कुछ इसी किस्म का पीछे लहराता हुआ एक कपड़ा टांगे रहता है। कुछ वैसे कपड़ों में वकील दिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज भी शायद पहनते हैं। ये चलन है यहाँ पर। इसको देखकर लगता है कि ये देश जिसका अधिकांश हिस्सा बड़ा गर्म है और साल के अधिकांश महीने बड़े गर्म हैं, इस देश में इस तरह का ड्रेस कोड कब चलन में आया होगा? क्या अंग्रेज़ों के छोड़े हुए कपड़े हैं ये?
अंग्रेज ही पहनते थे इस देश में टाई और कोट, वही लेके आए थे। हिंदुस्तानी कोट जो हैं कुछ मुग़ल लेकर आए होंगे, कुछ और किस्म के रहे होंगे, राजा पहनते होंगे, कोई शेरवानी पहनते हैं, कोई बंद गले का जोधपुरी कहते हैं, ये अलग अलग जगहों से आए होंगे। लेकिन कोट और टाई ये तो शर्तिया अंग्रेज़ों के लाए हुए ही थे यहाँ पे। अब इनका चलन अदालत के जजों से लेकर वकीलों तक यहाँ तो है ही। लेकिन अगर हम ट्रेन में सफ़र करें तो हम देखते हैं कि जो टीटीई कहलाते हैं, ट्रैवलिंग टिकट एग्जामिनर, जो टिकट जांचते हैं, या जो जो कंडक्टर कहलाते हैं, जो महंगे दर्जे रहते हैं रेलवे के, फर्स्ट क्लास है या एसी है इस तरह का, उसमें कंडक्टर चलते हैं, वे भी इसी तरह का कोट पहने रहते हैं। चाहे गर्मी कितनी भी रहे, खुला रेलवे प्लेटफॉर्म तो बहुत गर्म रहता है, तो भी ये इस तरह का पहने रहते हैं। आपने स्टेशन पे देखा होगा जहाँ पहले गेट पर खड़े होकर लोग टिकट लेते थे, वो भी काला कोट पहने रहते थे। मुझको अदालत पहले जाने का कुछ मौक़ों पर काम पड़ा, तो मैंने देखा कि वकीलों के कोट जो हैं, जो गरीब वकील हैं, जो बहुत ज़्यादा केस जिनके पास नहीं रहते, गरीब रहते हैं वकील, उनके कोट की पूरी की पूरी कॉलर, उनकी पीठ, उस पर पसीने के दाग आ जाते हैं गर्मी के मौसम में, इतना गर्म रहता है सब कुछ। अब शायद कुछ कुछ अदालतों के भीतर एसी लगने लगा है, लेकिन पहले तो नहीं रहता था। और वो एसी भी कॉरिडोर में नहीं रहता, बाकी जगहों पे नहीं रहता। ये वकील जहाँ टाइप करवाते खड़े रहते हैं वहाँ पर नहीं रहता। लेकिन उनके लिए काला कोट पहनना एक मजबूरी रहती है क्योंकि अदालत का ड्रेस कोड है। अब मैं हिंदुस्तान के ऐसे ड्रेस कोड के बारे में सोच रहा था जो कि सत्तारूढ़ तबके को आम जनता से बिल्कुल अलग कर देता है। मैं उन मुजरिमों के बारे में सोच रहा था या विचाराधीन कैदियों के बारे में जो जेलों में बंद हैं और जहां पर मुख्य न्यायाधीश अपने दूसरे जजों के साथ, दूसरे अफसरों के साथ कोर्ट और टाई में पहुंचे होंगे, और भीतर जो लोग हैं वो तो बंद हैं, वो तो वैसे ही डरे सहमे रहते हैं। उनके लिए ये एक परदेसी पोशाक पोशाक में वहाँ आने वाले लोग, क्या उनको लगता होगा, क्या वो जुड़ पाते होंगे? क्या उनको लगता होगा कि ऐसी पोशाक में आने वाले लोग इसी देश के ठीक वैसे ही नागरिक हैं जैसे नागरिक जेलों में बंद विचाराधीन कैदी या कैदी हैं? केवल उनका जुर्म है इसलिए वो भीतर हैं, केवल ये जज हैं या वकील हैं या दूसरे अफसर हैं इसलिए वैसी पोशाक में हैं। तो जिस मकसद से जज जेल में जा रहे हैं, दौरा कर रहे हैं कि उनकी तकलीफ़ों को देखें, अगर कोई हालत ख़राब है तो उसको देखें, उनके मामलों की सुनवाई समय पे नहीं हो रही है तो उसको देखें, तो क्या सचमुच वहाँ पे बंद जो गरीब लोग हैं, आमतौर पर गरीब ही जेल में बंद रहते हैं, पैसे वाले बहुत गिने चुने बंद रहते हैं, तो क्या वैसे लोग कोट और टाई में आने वाले जजों से, सूट और टाई में आने वाले जजों से आसानी से जुड़ पाते होंगे? क्या जो बड़े अफसर, आईएएस अफसर हैं, जो कोट और टाई में अपने ऑफिस में बैठते हैं, बड़े शौक से पहनते हैं, मेरे भी बहुत से दोस्त अफसर रहे हैं जो पूरे वक्त ऐसे कोट और टाई में रहते हैं, ठंड के दिनों में कम से कम कई महीने बाद में भी कोई भी समारोह हो, कोई कार्यक्रम हो, वो वैसे ही दिखते हैं। तो मुझको लगता है कि जो गरीब लोग सरकारी ऑफिस पहुंचते हैं वो इनसे सच में जुड़ पाते होंगे या इनको लगता होगा कि नहीं, ये कोट और टाई वाला एक अलग तबका है। लेकिन मैं किसी एक तबके को तोहमत नहीं दे रहा हूँ, मैं हिंदुस्तान की आम सोच के बारे में देख रहा हूँ। हिंदुस्तान की आम सोच ये कहती है कि जो राजभवन में राज्यपाल है उससे, या बहुत सारे राष्ट्रपति जो राष्ट्रपति भवन में रहे हैं, उसमें अपवाद शायद अकेले अब्दुल कलाम रहे, जिनको कि शर्ट और पैंट में भी देखा गया राष्ट्रपति रहते हुए। बाकी तो मैंने तमाम राष्ट्रपति ऐसे देखे हैं जो 46 डिग्री टेम्परेचर जब गर्मी है, छियालीस सैंतालीस डिग्री टेम्परेचर, उसमें भी वो बंद गले के कोट में रहते हैं। अब उस गर्मी में उनको ठंडा रखने के लिए कितने एसी चलाने पड़ते होंगे, कितना कमरे को ठंडा रखना पड़ता होगा ताकि उनको उतने भारी भरकम कपड़ों के भीतर भी ठीक से ठंडक लग सके। वो बिजली आखिर किसके पैसे पे खर्च होती है, चाहे वो highcourt में हो, चाहे अफसरों के लिए हो, चाहे राजभवन और राष्ट्रपति के लिए हो, चाहे वो किसी मुख्यमंत्री, मंत्री, प्रधानमंत्री के लिए हो, जो कि कोट में जैकेट में दिखते हैं, जैकेट पूरे बंद गले की पहने रहते हैं पूरे समय नेता। तो क्या उनके कमरों में, घर में, दफ्तर में, ड्राइंग रूम में वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा नीचे नहीं रखना पड़ता होगा उनको ठंडा रखने के लिए? वो जनता की पैसे से ही बिजली जाती है वो। तो ऐसा कई चीज़ मेरे दिमाग में आती है कि ये ड्रेस कोड ऐसा क्यों है, कपड़ों का चलन ऐसा क्यों है। और शायद पोशाक की एक दहशत ऐसी है कि छत्तीसगढ़ सरकार ने अभी पिछले दो तीन साल में अंग्रेजी भाषा के स्कूल शुरू किए हैं। भाषा ही अंग्रेजी है, है तो स्कूल, लेकिन उस भाषा की दहशत ऐसी है, उस भाषा की औपचारिकता की मांग ऐसी है कि वहाँ के बच्चे जो हैं टाई पहनते हैं अपने यूनिफॉर्म में, और दूसरे हिंदी बच्चों, हिंदी स्कूल के जो बच्चे हैं वो टाई नहीं पहनते हैं। तो मैं सोचता हूँ कि अंग्रेजी के साथ टाई की ये दहशत क्यों है? क्यों इस गर्म देश के गरीब बच्चे जिनके स्कूल के कमरे एयर कंडीशन नहीं है, क्यों वो बच्चे बिना टाई के नहीं रह सकते? क्यों खुले गले नहीं रह सकते? लेकिन हालत यह है कि किसी अफसर को जब अदालत में पेश होना होता है तो उससे उम्मीद की जाती है कि वो औपचारिक पोशाक में आए, और बहुत से अफसर अदालत जाते हुए कोट और टाई लगाकर जाते हैं। कई लोग कई तरह की जैकेट पहनकर जाते हैं। किसी की हिम्मत नहीं होती कि गर्म देश के गर्म मौसम में भी एक शर्ट और पैंट पहनकर चले जाए, जो कि सबसे स्वाभाविक पोशाक हो सकती है इस गर्म देश के गर्म मौसम में। मैंने कुछ एक ऐसे वीडियो देखे हैं, अभी अदालत की कार्रवाई चूँकि लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, बहुत सारे लोग रिकॉर्ड करते हैं, तो एक दो highcourt के जज अफसरों को बहुत बुरी तरह फटकार लगा रहे हैं कि उनको मालूम नहीं है क्या कि highcourt में आते हुए उनको कैसा ड्रेस पहनना चाहिए, कैसी उनकी पोशाक रहनी चाहिए। मैं भी इस बात को लेकर हैरान होता हूँ कि किसी अदालत में मुझको पेश होना पड़े तो मैं कैसी पोशाक में जाऊँगा, क्योंकि मैं तो तकरीबन तमाम दिन और तमाम वक्त ऐसा ही अदना सा टी शर्ट पहने रहता हूँ। तो क्या अदालत में जाने के लिए मुझको ढूंढ के कोई शर्ट निकालना पड़ेगा जिसके बिना अदालत में जाना अदालत की तौहीन समझ ली जाएगी, अवमानना समझ ली जाएगी, कंटेम्प्ट टू कोर्ट गिन लिया जाएगा? क्या कोई जज मुझको वहाँ से गवाही से निकाल देंगे बाहर कि आप ये टी शर्ट में यहाँ आए हैं, बाहर जाइए? क्या होगा मुझको नहीं मालूम है अभी, लेकिन मैं सोचता हूँ कि मैं तो ऐसे ही रहता हूँ। और ये वीडियो में मुझको देखते हुए कुछ दोस्तों ने मुझको लिख कर भेजा कि आपको शर्ट पहनना चाहिए। हमारे यूट्यूब चैनल के जो कमेंट बॉक्स हैं उसमें लिखा कि टी शर्ट में ऐसे नहीं आना चाहिए, आपको शर्ट पहनकर आना चाहिए। तो मैं नहीं समझ पाता हूँ कि टी शर्ट और शर्ट में ऐसा कौन सा फ़र्क है और किसी कैमरे के सामने आने के लिए कैसी पोशाक ज़रूरी होनी चाहिए। मैं हिंदुस्तान के टीवी चैनल्स को देखता हूँ, अधिकतर टीवी चैनल्स को, जिसमें रवीश कुमार जैसे ज़मीन से जुड़े हुए लगने वाले देहाती अंदाज के एक आम हिंदुस्तानी की तरह बात करने वाले ऐसे भी टीवी एंकर हैं, ऐसे भी टीवी जर्नलिस्ट हैं जो कैमरे के सामने पूरे समय कोट पहन कर रहते हैं। मुझको हैरानी होती है, रवीश से कभी मुलाकात होगी तो मैं उनसे पूछूंगा भी कि आप किस दहशत में अंग्रेज़ों की छोड़ी हुई ये उतरन मजबूरी में पूरे समय पहनते हो कैमरे के सामने? क्या अंग्रेज़ों का छोड़ा हुआ कोट न पहना जाए तो उससे हिंदुस्तान की अदालत के फैसलों का वजन घट जाएगा? क्या वकील की जिरह करने की काबिलियत घट जाएगी? क्या आईएएस अफसरों का काम करने का उनका हौसला या उनकी ताकत घट जाएगी, उनकी क्षमता घट जाएगी?
क्या राज्यपाल और राष्ट्रपति अगर बंद गले के कोट नहीं पहनेंगे, जनता के पैसों की बिजली पे ठंडा रहते हुए, तो क्या संविधान की उनकी समझ है, संविधान की शपथ के मुताबिक काम करने की क्षमता घट जाएगी? क्या टीवी के एंकर अगर बिना कोट के आना शुरू कर देंगे, टीवी पे एंकर लड़के लड़कियाँ तमाम लोग कोट पहनकर आते हैं, बहुत सारे लोग टाई भी पहने रहते हैं, तो मैं हैरान होता हूँ कि ये लोग आम हिंदुस्तानी की बात करते नहीं थकते, आम लोगों की बात करते हैं, बहुत से इनमें से अपने आप को आम साबित करते हैं, कुछ लोग खास भी साबित करते हैं, तो ये आम लोगों की तरह रह क्यों नहीं पाते? पोशाक का इतना आतंक क्या है? क्यों इस देश के लोकतंत्र ने जगह-जगह अदालतों में, सरकारी कामकाज में, संवैधानिक संस्थाओं के साथ काम करते हुए तरह-तरह की पोशाक की ऐसी बंदिश क्यों लगाई है? और ये सारी बंदिशें जो हैं, तकरीबन तमाम बंदिशें अंग्रेजों की छोड़ी हुई उतरन को ढोने की है। मुझको याद है बहुत अच्छे से, 2015 की बात है, छत्तीसगढ़ में रमन सिंह मुख्यमंत्री थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बस्तर आए थे। तो बस्तर के एक कलेक्टर ने वहाँ पर प्रधानमंत्री की अगवानी के लिए, अगुवाई के लिए एयरपोर्ट पर, एयर स्ट्रिप था या एयरपोर्ट था, उस पर कलेक्टर वहाँ का तैनात था और कलेक्टर से उम्मीद की जाती है कि औपचारिक पोशाक पहनेंगे, औपचारिक इतना ही था। उस औपचारिक पोशाक में वहाँ के कलेक्टर ने पूरी बाहों का शर्ट पहना हुआ था और 45-46 डिग्री टेम्परेचर रहा होगा, एयरपोर्ट एयर स्ट्रिप बहुत गर्म रहते हैं, खुले में रहते हैं, उसने धूप का चश्मा लगा रखा था। उस पर रमन सिंह की सरकार ने उस अफसर को नोटिस जारी किया था, नोटिस जारी किया था कि आपने प्रधानमंत्री से मिलते हुए धूप का चश्मा लगा रखा था। इसको प्रधानमंत्री की तौहीन मान लिया गया था। अगर धूप इतनी ज़्यादा थी, अगर 45, 46, 44 डिग्री टेम्परेचर था, अगर खुले धूप में देर तक प्रधानमंत्री का इंतजार करना था और किसी ने अपनी आँखों को उतनी धूप से बचाने के लिए, जो कि मेडिकल साइंस भी कहता है कि यूवी रेज से अपनी आँखों को बचाकर रखना चाहिए, अल्ट्रावायलेट रेज से, अगर उसने लगा लिया था एक धूप का चश्मा, तो ऐसा कितना बड़ा गुनाह कर दिया था। तो उस अफसर को राज्य सरकार की तरफ से बड़ा सा नोटिस जारी हुआ था, औपचारिक नोटिस।
कि आपने प्रधानमंत्री से मुलाकात करते हुए औपचारिक पोशाक नहीं पहनी थी और आपने धूप का चश्मा लगाया हुआ था। मैं सोच रहा हूँ कि धूप का चश्मा लगाना जो है उससे किसकी तौहीन होती है? क्यों प्रधानमंत्री किसी अफसर की आँखों में आँखें डालकर देखना चाहेंगे? ऐसा क्या है उस अफसर की आँखों में जिसको कि प्रधानमंत्री देखना चाहेंगे? और मुझको याद है उसी के थोड़ा सा आगे या थोड़ा पहले नरेंद्र मोदी चीन गए थे। चीन में एक बड़ा ऐतिहासिक संग्रहालय है, दुनिया भर के टूरिस्ट जो चीन जाते हैं वहाँ जाते हैं देखने के लिए। उसको टेराकोटा आर्मी कहते हैं। वहाँ मिट्टी की टेराकोटा की बनी हुई आदमकद प्रतिमाएँ हैं। आदमकद इसलिए कह रहा हूँ कि उन प्रतिमाओं में सभी आदमियों की है, औरतों की नहीं है। तो ऐसी प्रतिमाएँ हैं सैनिकों की और एक पूरा बड़ा सा हॉल उससे भरा हुआ है। हॉल के भीतर है ये एग्जीबिशन, प्रदर्शनी। तो टेराकोटा आर्मी नाम है इसका। तो मोदी उसको देख रहे हैं टेराकोटा आर्मी को और ऐसे मुग्ध होकर देख रहे हैं। और मैं देख रहा हूँ कि वो कमरे के भीतर, हॉल के भीतर भी गाढ़े रंग का धूप का चश्मा लगाए हुए हैं, जबकि वहाँ तेज रोशनी नहीं है और मिट्टी की सलेटी रंग की या ऐसे रंग की प्रतिमाएँ हैं बहुत सारी, जिनको बिना धूप के चश्मे के भी देखा जा सकता था, लेकिन प्रधानमंत्री लगाए हुए थे। उनके लिए कोई ड्रेस कोड नहीं है, वो किसी के लिए जवाबदेह नहीं है, लगाए हुए थे वो। लेकिन अगर एयरपोर्ट की खुली धूप के भीतर, खुली धूप के नीचे अगर कोई अफसर धूप का चश्मा लगा ले तो उसको नोटिस जारी हो जाता है। कोई अफसर अगर पैंट शर्ट में कोर्ट में पेश हो जाए तो शायद उसको भी बहुत सारे जज नोटिस जारी कर देते हैं। ये इतना आतंक क्यों है भारतीय लोकतंत्र में? स्कूल के बच्चों से लेकर टीवी के एंकरों तक और ट्रेन के टीटीई से लेके कंडक्टर तक और स्टेशन मास्टर तक, और तो और जो बड़े अफसर हैं, कहीं के कलेक्टर, कहीं के कमिश्नर, उनके चपरासी को अगर देखें आप तो उनको एक सामंती किस्म का पूरे बंद गले का, पूरे हाथों का सफ़ेद कोट ऐसा पहनाकर खड़ा किया जाता है। इतने गर्म इलाके में क्या ज़रूरत है ऐसे पोशाक की? क्यों उनको इंसान की तरह नहीं रहने देते? और सरकार तो सरकार, अगर हम प्राइवेट सेक्टर की बात करें तो हम देखते हैं कि बहुत सारे डॉक्टर जो सरकारी या प्राइवेट हॉस्पिटल में हैं उनको देखते हैं, वो कोट पहनकर आते हैं मरीजों को देखने के लिए, टाई लगा कर आते हैं। और मैं आपको बतलाता हूँ, दुनिया के बहुत सारे अस्पतालों में ये मेडिकली इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है, ये मेडिकल जांच में स्थापित तथ्य है कि डॉक्टरों की टाई इन्फेक्शन फैलाने के काम आती है। होता यह है कि हर मरीज को वो झुक कर देखते हैं तो उनकी टाई जो है वो मरीजों को छूती है, फिर अगला मरीज कोई आए तो उसको छूती है। हर बेड पे झुक कर देखते हैं, उनकी टाई सबको छूते चलती है और वो टाई संक्रमण फैलाने का एक जरिया बनती है। ये एक बात हुई। दूसरा, चूंकि डॉक्टरी के प्रोफेशन में डॉक्टर कोट और टाई पहनने में भरोसा रखते हैं, शायद उससे उनका असर ज़्यादा पड़ता है, शायद उसके बाद वो फीस ज़्यादा ले सकते हैं, शायद मेडिकल कॉलेज और सरकारी डॉक्टर का असर उससे ज़्यादा होता है, जो भी होता होगा। तो उनसे जुड़ा हुआ जो कारोबार है मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का, तो आप देखेंगे कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव टाई लगा कर आते हैं, ठंड जरा सी पड़ी तो कोट भी पहन लेते हैं। वो डॉक्टर के यहाँ एक एक दो दो घंटे वेटिंग हॉल में बैठते हैं, जो डॉक्टर के चैम्बर की तरह एयर कंडीशन नहीं है, लेकिन कोट और टाई लगा कर रहते हैं। टाई तो लगाना है ही, बिना टाई के मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो सकते कोई। मैंने अपने पहचान के लोगों को देखा है कि उनके मोजे फटे रहते हैं, उनकी बनियान में छेद रहते हैं, क्योंकि तनख्वाह कम रहती है। लेकिन मजबूरी यह है उस पेशे की कि इस गर्म देश के आठ गर्म महीनों में भी उनको टाई लगाकर जाना पड़ता है वहाँ पे। और इसका सांस्कृतिक दबाव इतना भयानक है कि एक गरीब दूल्हा भी टाई और कोट के बिना अगर चले जाए शादी करने के लिए, तो शायद लड़की वाले उसको लड़की देने से मना कर दें, दुल्हन को विदा करने से मना कर दें कि ये तो दूल्हे किस्म का दिख नहीं रहा है। इतना दबाव है कि मई जून के महीनों में अगर कड़कती धूप में भी बारात निकल रही है, घोड़ी के ऊपर उसको, ऊपर उसको बिठा दिया गया है दूल्हे को, पसीने की धार निकली हुई है, लेकिन उसको बंद गले का कोट पहना देंगे या कोट और टाई पहना देंगे। उसको चक्कर आ जाए भले गर्मी से, लेकिन ड्रेस तो यही पहनना है, इसके बिना दुल्हन नहीं मिलेगी, इसके बिना उसको दूल्हा नहीं माना जाएगा, इसके बिना उसका वरमाला नहीं होगी, स्वागत नहीं होगी। और वो गरीब जिसने ये कपड़े सिलवाए हैं सामाजिक और सांस्कृतिक दबाव में, हो सकता है वो पूरी ज़िंदगी इसको दोबारा न पहने, कोई मौका ही नहीं आएगा, बाकी की गरीब ज़िंदगी रहेगी। रोज़ थोड़ी कोई लड़की विदा करने के लिए जाना है। तो सांस्कृतिक दबाव कुल मिलाकर इस देश में इतना हो गया है कि अंग्रेज़ों की उतरन जो है उसको पहने बिना लोग अपनी ज़िंदगी की इकलौती शादी भी नहीं करते। गरीब भी रहेंगे तो भी सूट तो सिलवाना ही है, टाई तो पहनना ही है। नब्बे फीसदी दूल्हे ऐसे होंगे जिनको टाई की नॉट जो गठान रहती है उसको बांधना भी नहीं आता होगा, किसी और से बंधवा लेते होंगे, दुकानदार से बंधवा लेते होंगे, लेकिन पहनेंगे ज़रूर।
ये गजब का इस देश में हाल है। ये सरकारी संवैधानिक टीवी जैसे स्वतंत्र मीडिया का जो कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, लेकिन पोशाक की स्वतंत्रता नहीं है। आप देखेंगे कि गर्म इलाके में भी, जहाँ से गर्म इलाके के स्टूडियो से अगर कोई टेलीकास्ट हो रहा है तो लोग टाई पहन लेंगे, कोट पहन लेंगे, जैकेट पहन लेंगे। मुझको ध्यान है मैं कि बहुत बरस पहले मैं जयराम रमेश पर्यावरण मंत्री थे, उस वक्त यूपीए सरकार थी। मैं दिल्ली गया था पर्यावरण के एक सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए। हम लोगों को पर्यावरण मंत्रालय का जो भवन बन रहा था उसको दिखाने के लिए ले गए थे, जिसको कि जीरो कार्बन बिल्डिंग बनाया जा रहा था, यानी वो धूप से, बारिश से, हवा से जितने किस्म की बिजली पैदा करेगी, साल भर में कुल उतनी ही बिजली की खपत करेगी। तो हमको बतलाया गया था कि जयराम रमेश ने ये डिज़ाइन किया है कि किसी भी मंत्री का, अफसर का, किसी का भी कमरा 27 डिग्री से ज़्यादा ठंडा नहीं होगा, चाहे गर्मी रहे कुछ रहे। अगर आपको ठंडा करना है तो 27 डिग्री से ज़्यादा ठंडा नहीं रहेगा, ताकि बिजली की खपत ना बढ़े। और लोग अगर कोट में जैकेट में आते हैं तो कोट और जैकेट को टांग दें और शर्ट में काम करें, उसमें 27 डिग्री बहुत ठंडा है शर्ट के लिए। लेकिन ये देश तरह-तरह के आडंबर के लिए अंग्रेजों के छोड़ी हुई उतरन को ढोता है, ढोने को गर्व महसूस करता है। फिर चाहे आम कैदी से लेके आम जनता तक, सरकारी दफ्तरों में पहुंचने वाले आम लोगों तक, इन लोगों से ये शासक वर्ग कट जाए पूरा। ये कुछ ऐसा माहौल इस देश का हो गया है कि मेरे जैसे लोग अपनी आम सहूलियत की पोशाक को लेकर आलोचना का शिकार होते हैं। यूट्यूब पर कमेंट्स में लोग लिख रहे हैं कि ये कैसे कपड़े पहनकर आप आते हैं, अगर कोट नहीं पहन सकते तो शर्ट कम से कम पहन ले। मैं क्यों पहन लूँ भाई, इलाका इतना गर्म है, मैं यहाँ पर क्यों कुछ और पहनूँ? मुझको जिसमें सहूलियत है, जो सस्ता है, उसको पहनना आसान है। मुझको इसको प्रेस नहीं करना पड़ता, बिजली बचती है। जूते ऐसे पहनो कि पॉलिश ना करना पड़े, कपड़े ऐसे पहनो कि प्रेस ना करना पड़े, कम एसी चलाना पड़े, बिजली बचे, ऐसा कुछ काम करो। इसके बजाय हम एक दूसरे को आडंबर में डुबा के रखने पे आमादा हैं। मैं नहीं जानता कि आपको अगले बार किसी अदालत का सम्मन मिलेगा या मुझको भी मिलेगा तो मैं किस किस्म के पोशाक में जा सकूंगा, या मेरे भी वकील मुझको चमका देंगे कि आप शर्ट में आइए ठीक से, वरना जज आपको निकाल देंगे अदालत से। हो सकता है निकाल दें, क्योंकि अदालत की अवमानना के कानून इतने कड़े हैं कि उसके खिलाफ आमतौर पर कोई सुनवाई नहीं है।
ऐसा क्या आतंक है पोशाक का? चले गए हैं अंग्रेज, पचहत्तर साल पूरे हो गए हैं। अब कम से कम अपने देश के मौसम के हिसाब से जीना सीखो। क्यों इतना दहशत में रहते हो? वो लोग वापस नहीं आएँगे। कोई अंग्रेज कप्तान खड़े हो के लाठी नहीं बरसाएगा कि तुम बिना कोट के कैसे बड़े साहब बन गए हो। अपने इंसान जैसे रहो। highcourt के जज भी, सुप्रीम कोर्ट के जज भी कुर्ता पजामा और जैकेट पहनकर बैठ जाएँ, पतली सी कोई कॉटन जैकेट पहन ले, ना पहने, केवल कुर्ता पजामा पहनकर बैठ जाएँ। इस देश के कुछ सबसे महान लोग कुर्ता पजामा में रह लिए और इस देश के इतिहास का और शायद भविष्य का भी जो सबसे महान इंसान था वो तो आधी धोती पहनकर रह लेता था, पूरा बदन खुला रहता था। उसको किसी अंग्रेजों से प्रोटोकॉल की दहशत नहीं थी। वो चले जाता था वाइसराय से मिलने के लिए वैसी ही धोती में, और उसका जितना सम्मान था, आज हमारे हिंदुस्तान की 140 करोड़ की आबादी थ्री पीस सूट पहनकर टाई लगाकर किसी अंग्रेज के पास चले जाए तो भी उतना सम्मान नहीं हो सकता। इसलिए प्यारे हिंदुस्तानियों, आप दहशत से बाहर आओ, अपने देश की मौसम के हिसाब से पहनो और मातहत लोगों को भी पहनने दो। तो मैं सोचना चाहता हूं कि क्यों ये देश, क्यों ये देश अंग्रेजों की छोड़ी हुई उतरन से, क्यों ये देश सामंती मिजाज से, इससे बाहर आकर सहूलियत से क्यों नहीं रहते? क्यों गरीब वकीलों के पीठ पर पसीने से देश का नक्शा जैसा बन जाता है, उनकी कॉलर से दिखता है कि ये पूरा पसीने की सफ़ेदी आई है उसके ऊपर। क्यों इन सब ढकोसलों को ख़त्म क्यों नहीं किया जाता? आप भी सोचिए इस बात को, आप भी सोचिए कि क्यों सरकार के लोग जो कि आपके पैसों से एसी में रहते हैं, क्यों वो गर्म कपड़े पहनकर फिर ठंडा हवा करें कमरे का? क्यों ऐसा होना चाहिए? सोचिएगा इस बारे में। मैं फिर किसी खबर को लेकर आपके बीच रहूंगा। आज इतना ही। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, इसको लाइक कीजिए, इस पे कमेंट कीजिए। आपको अच्छा लगता हो तो, बुरा लगता हो तो, आपको ठीक लगते हो तो और लोगों तक इसके लिंक को भी बढ़ा सकते हैं। और हाँ, मेरी एक और अपील आपसे कि अगर आप दोपहिए पे चलते हैं तो हेलमेट ज़रूर लगा कर रखिए, बेल्ट भी लगा कर रखिए हेलमेट के नीचे का। सिर पर ढक्कन की तरह रखा हेलमेट आपको नहीं बचाएगा किसी हादसे की हालत में। अगर आप चौपहिया पे चलते हैं तो सीट बेल्ट लगा कर रखिए। ज़िंदगी और मौत के बीच फासला उतना ही रहता है जितना कि सीट बेल्ट की मोटाई रहती है, शून्य दशमलव एक एम एम से भी कम। फिर मिलते हैं।